Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी worksheet number thirty three, English subject की है बेटा, तीन तारीख की है और एट्थ क्लास के बच्चों के लिए, ठीक है, जिसमें हम अपनी प्रीपोजिशन जो कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे आज भी। तो देखो बेटा, in the last worksheet we did preposition of place like on, under, in, above, near, far etcetera. तो बेटा हमने अपनी लास्ट वर्कशीट में प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस की थी, ठीक है। कई तरीके की प्रीपोजिशन होती है, तो आज हम करेंगे प्रीपोजिशन ऑफ टाइम। ओके, तो इसको भी अच्छे से समझना बेटा, उम्मीद करती हूँ जो लास्ट वाली थी वो भी आपको अच्छे से समझ आई होगी। ओके, फिर भी नहीं आई तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख देना बेटा, मैं फिर से कोशिश कर लूँगी। तो देखो प्रीपोजिशन ऑफ टाइम जो है बेटा वो है एट, इन और ऑन, ठीक है। तो टाइम को बताने के लिए हम इन तीन प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं, वो कैसे करते हैं वो हम जानते हैं, ठीक है। और अगर आपको समझ आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक से ज़रूर करना बेटा और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप नए हो तो। देखो बेटा, टाइम्स ऑफ डे, ठीक है, तो डे का टाइम बताने के लिए जैसे कि at four o'clock, at ten o'clock, ठीक है, या एट टेन, टेन थर्टी, या फिर एट नून यानी कि दोपहर में, या एट मिडनाइट यानी कि रात में, यानी कि एग्जैक्ट टाइम जब बताया जाता है। ओके, उसके बाद बेटा ये क्या है, मील टाइम्स, यानी कि जो खाने खाने के टाइम होते हैं उसमें, जैसे कि at lunch time, at dinner time. Okay, यहाँ पर बेटा फिर है बात हॉलीडेज़ की। हॉलीडेज़ में भी एट का प्रयोग होता है, जैसे कि एट क्रिसमस की मतलब कि क्रिसमस पर हमने ये किया, एट ईस्टर्न यानी कि बेटा एक तरीके से ये कहते हैं पश्चिम, ठीक है, पाश्चात्य कुछ करके। फिर एट द वीकेंड यानी कि साप्ताहिक, सप्ताह के अंत में, उस समय पर भी हम इसका प्रयोग करते हैं। फिर एक्सप्रेशंस में भी बेटा इसका प्रयोग किया जाता है एट का, कैसे, एट प्रेजेंट यानी कि अभी के अभी, एट the moment यानी कि तुरंत, कुछ एकदम क्षण भर के लिए, एट नाइट यानी कि रात में। ओके, तो इन जगह पर हम किसका प्रयोग करते हैं, एट का। ये आपको याद करने हैं बेटा। मंथ में देखो जैसे कि अप्रैल में, तो हम यहाँ पर इन का प्रयोग करते हैं। सीज़न के लिए in the summer, in the spring, ठीक है, यानी कि बसंत में, गर्मी में, सर्दी में, इन विंटर। ओके, ईयर्स के लिए भी in nineteen ninety, in two thousand twenty there is a corona virus या there is a corona pandemic virus. Okay, ऐसे ही डिकेड्स, डिकेड्स यानी कि दशकों को बताने के बताने के लिए, जैसे बोलते हैं ना बेटा एटीज़ के गाने, सिक्सटीज़ के गाने, तो इन दी एटीज़।
ओके, सेंचुरी यानी कि बेटा पूरी शताब्दी बताने के लिए कि पूरी शताब्दी चली जाती है। अब ट्वेंटी वन सेंचुरी चली हुई है तो in the twentieth century. Okay, फिर लॉन्ग पीरियड्स, तो लॉन्ग पीरियड्स को बताने के लिए भी बेटा जैसे कि लंबे समय में इन दी आइस एज, ठीक है, in the present, in the past, तो इन जगह पर भी हम किसका प्रयोग करते हैं, इन का प्रयोग करते हैं, in the ice age, in the present. अब बेटा देखो पार्ट्स ऑफ द डे यानी कि डे में पूरे दिन के अंदर भी कोई टाइम बताना है, सुबह में, दोपहर में, इवनिंग में, तो उसमें भी हम क्या इन का प्रयोग करते हैं। बट एक बात याद रखना, अगर रात की बात होती है तो हम एट नाइट का प्रयोग करते हैं, ठीक है, बाकी सब के अंदर हम क्या इन का प्रयोग करते हैं। ओके, ये आपको लर्न करना है। उसके बाद बेटा ऑन का प्रयोग कहाँ पर होता है, डेज में देखो on Tuesday, on Saturday, on my birthday, on my Christmas day, on Halloween, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा क्या होता है, इनका प्रयोग किया जाता है ऑन का। फिर डेट्स को, जैसे डेट होती है कोई पर्टिकुलर, उसको बताने के लिए कि ऑन फिफ्टींथ जून और ट्वेंटियथ मई, ऑन आवर एनिवर्सरी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम कोई डेट्स बताते हैं तो उसमें हम ऑन का प्रयोग करते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पेसिफिक डे, बेटा फिर पार्ट्स ऑफ स्पेसिफिक डे होता है तो उसमें देखो जैसे कि ऑन मंडे मॉर्निंग यानी कि जो सोमवार की मॉर्निंग थी, इस तरीके से बताना यहाँ नहीं तो देखो खाली मॉर्निंग बताते तो इनका प्रयोग करते, लेकिन अब हमने यहाँ डे के बारे में बता रहे हैं तो मंडे की मॉर्निंग तो ऑन बताएँगे, फिक्स हो गई, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम हो गया तो ऑन बताते हैं। अब इन कब बताते हैं कि जैसे अप्रैल, इन अप्रैल में कभी भी, ठीक है, हमें फिक्स नहीं पता तो इनका प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। एट का मतलब होता है जब पर्टिकुलर बता दिया time, okay. On Friday evening, on Saturday night, on Sunday afternoon, ठीक है। अब ये लास्ट और नेक्स्ट, बेटा लास्ट और नेक्स्ट में एट, इन, ऑन में से क्या यूज होता है, तो देखो call me at the next, मतलब इनका प्रयोग हम नहीं करते। Call me at the next weekend, तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर एट का प्रयोग नहीं करना, हमें क्या करना, कॉल मी नेक्स्ट वीकेंड, मतलब मुझे अगले सप्ताह क्या करना है, कॉल करना। I met her on the last Friday, तो ऑन दी लास्ट फ्राइडे नहीं लिखना है, I met her last Friday, यानी कि मैं उसको मतलब कि पिछले शुक्रवार को मिला, ठीक है। तो यहाँ पर हम ऑन का प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये हमने कुछ जाना कहाँ पर किसका प्रयोग किया जाता है बेटा, तो देखो अब हम इसको करते हैं यहाँ पर। अब हमसे यहाँ पर बोला है let us now practice by filling the following blank using appropriate preposition. तो अब हमें यहाँ पर अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन का यूज करके इनको फिल करना है। देखो बेटा फर्स्ट क्या है, is your neighbourhood quiet dash night. तो नाइट के लिए हमने क्या बोला बेटा, हमेशा हम एट का प्रयोग करते हैं, ओके। उसके बाद you can plant these flower, तो बेटा देखो कहाँ पर, इन दी ऑटम। कब लगाना है बेटा, ऑटम तो काफ़ी समय समय तक चलता है, तो हम क्या करेंगे, इनका प्रयोग करेंगे, ठीक है। फिर we do not know what will happen in the future, मतलब फ्यूचर भी कोई एक पर्टिकुलर टाइम तो है नहीं, तो हम इनका प्रयोग करेंगे, ठीक है।
फिर you can visit us Friday evening, तो बेटा देखो अब हमें समय बता दिया गया है कि कौन सी इवनिंग में आना है फ्राइडे की, तो हम यहाँ ऑन करेंगे, ठीक है। फिर दी मैच इज़, अब यहाँ पे पर्टिकुलर टाइम बताया है बेटा, एट वन ओ क्लॉक, मतलब फिक्स है, एट का प्रयोग करेंगे, ओके। फिर आई एम वेरी बिजी, देखो एट दी मोमेंट आएगा, मतलब उस समय के लिए, उस पर्टिकुलर समय के लिए तो एट का प्रयोग होता है बेटा, और हमें एग्जैक्ट समय ही नहीं पता तो इनका प्रयोग होता है, और या फिर एक फिक्स समय है लेकिन काफ़ी दूर है तो ऑन का प्रयोग होता है। ही हैज़ बोर्न, अब देखो नाइनटीन्थ सेंचुरी में वो बोर्न हुआ था, तो he has born in the nineteenth century, ठीक है, इनका प्रयोग होएगा। कब हुआ था नाइनटीन्थ सेंचुरी तो काफ़ी बड़ी होती है, लेकिन कौन सौ साल की होती है तो कौन से साल में हुआ था ये नहीं पता, तो इन पर इनका प्रयोग करेंगे, ठीक है। फिर they always get together dash the weekend, तो बेटा क्या, they always get together at the weekend, okay, तो यहाँ पर हम एट का प्रयोग करेंगे। फिर I had fun with my friend on my birthday, ठीक है, किसको, ऑन माय बर्थडे। फिर I have to meet someone at lunch time, मतलब कि लंच फिक्स है, लंच टाइम पर ही मिलना है। तो इस तरीके से हम इनका प्रयोग करते हैं। आपको ये याद करने पड़ेंगे, धीरे-धीरे आपको समझ आने लगेंगे फिर, ठीक है। फिर भी कोई डाउट रह जाए बेटा तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.